राजनीति पर नजर रखने वालों का यही मानना है कि इन दिनों में राजनीति में भाषा की शालीनता खत्म होती जा रही है। हाल ही में कई जनप्रतिनिधियों के ऐसे बयान सामने आए हैं जिसमें भाषा की मर्यादा को तोड़ा गया है। ताजा मामला मंडला जिले से सामने आया है, जहां केंद्रीय मंत्री faggan singh kulaste का विवादित बयान सामने आया है। वायरल वीडियो में केंद्रीय मंत्री फग्गन सिंह मीडिया कर्मियों से चर्चा कर रहे थे। इसी दौरान उन्होंने congress के लिए अपशब्दों का प्रयोग किया। उन्होंने कहा कि congress ने 15 महीने में किसी को पानी तक नहीं पिलाया। इतना ही नहीं, उन्होंने congress विधायक को भी बदमाश बता दिया। बता दें कि केंद्रीय मंत्री कुलस्ते मंडला जिले के चकदेही गांव पहुंचे थे, जहां उन्होंने सामुदायिक भवन का लोकार्पण किया। साथ ही बसनिया क्षेत्र में नर्मदा पर प्रस्तावित बांध का विरोध कर रहे ग्रामीणों से मुलाकात की। इस दौरान का उनका एक वीडियो सामने आया है, जिसमें वो congress के लिए अपशब्दों का प्रयोग करते हुए नजर आ रहे हैं। Video Viral होने के बाद मामले में कुलस्ते की सफाई भी आई है। उन्होंने कहा कि वो अनौपचारिक चर्चा कर रहे थे। वे सभी जनप्रतिनिधियों का सम्मान करते हैं और उनका उद्देश्य किसी को अपमानित करने का नहीं है। मामले को लेकर congress हमलावर नजर आ रही है। मंडला में congress कार्यकर्ताओं ने केंद्रीय मंत्री फग्गन सिंह के खिलाफ प्रदर्शन किया।
देश के केंद्रीय राज्य मंत्री हमारे मंडला जिले के सांसद फग्गन सिंह जी कुलस्ते ने फिर अपने उसी चिर परिचित अंदाज में, जैसा कि वो मंडला जिले में बोलते आते हैं हमेशा, चाहे गरीबों के विषय में हो, चाहे आदिवासी भाइयों को नीचा दिखाने की स्थिति हो, पुनः एक बार उन्होंने एक ऐसा कारनामा किया है जिससे आज वो पूरे देश में चर्चा का विषय बना हुआ है।
एक केंद्रीय मंत्री सरासर झूठ बोल रहा है, एक सार्वजनिक मंच पे झूठ बोल रहा है और गाली देते हुए जनप्रतिनिधि के लिए, पार्टियों के लिए झूठ बोल रहा है। इसी के विरुद्ध आज ही congress पार्टी और हमारे सभी लोग उनके लिए, अ, उनका पुतला दहन कर रहे हैं, उनकी निंदा कर रहे हैं, उनके घर का घेराव किया था, उनके, उनके लिए उनका एफ, उनके अगेंस्ट एफआईआर कर रहे हैं।